Welcome to my YouTube channel technical question hub. मैं हूं आलोक रंजन और मैं लेकर आया हूं दोस्तों 120 क्वेश्चन जो है, जिसमें 50 क्वेश्चन नॉन टेक्निकल हैं और जो है बाकी जो है 70 क्वेश्चन जो है आपका टेक्निकल पोर्शन है। तो चलिए देखते हैं दोस्तों, इसमें ये सारे जो है प्रीवियस ईयर के पेपर से रिलेटेड हैं और जो है ये कहीं ना कहीं किसी न किसी एग्ज़ाम में आए हुए हैं, वो भी एकदम केमिकल इंजीनियरिंग के ही एग्ज़ाम में। तो चलिए पहला क्वेश्चन देखते हैं। इसमें क्या है, कह रहा है कि भारत का वह पड़ोसी देश जिसके साथ भारत अपनी सबसे लंबी सीमा साझा करता है। तो इनमें से अगर देखा जाए बांग्लादेश, भूटान, पाकिस्तान, चीन, तो सबसे ज़्यादा जो है अपनी लंबी सीमा जो है बांग्लादेश के साथ वो साझा करता है। कितने किलोमीटर दोस्तों? चार हज़ार छियानवे किलोमीटर। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि यदि संख्या, ये जो संख्या दे रखा है दो चार पाँच छः तीन एक सात आठ पाँच एक दो तीन है ना, इसमें कह रहा है कि सभी विषम संख्याओं में दो की वृद्धि हो जाती है। मतलब सबसे जो ओल्ड है मीन है उनमें जो है दो प्लस कर दो और जितने इवन संख्या हैं सम संख्या उनमें दो को घटा दो और इसके बाद जो है नए संख्या को अवरोही में क्रम में लिखना है। अवरोही मतलब सबसे पहले बड़ी, उसके बाद छोटी छोटी छोटी, लास्ट में सबसे छोटी, ठीक है, उस क्रम में व्यवस्थित करो। तो बाएँ से पांचवा स्थान पे कौन सा अंक होगा, कितना घुमा दिया है क्वेश्चन में दम नहीं है, लेकिन इसमें टाइम टेकन बहुत ज़्यादा है, तो इसको जो है फास्ट कैलकुलेशन आपको आनी चाहिए। तो इसको इस तरह से मैंने किया है, इसको सॉल्व किया है। अब देखेंगे तो इसमें जो है आप बाएँ से पाँचवें स्थान पे तो पाँच आएगा, है ना। नेक्स्ट है, एक महिला पूर्व की ओर ग्यारह किलोमीटर चलती है, दाएँ मुड़ती है और सात किलोमीटर चलती है, फिर बाएँ फिर दाएँ मुड़ती है और तीन किलोमीटर चलती है, फिर वह उत्तर की ओर पंद्रह किलोमीटर चलती है और दाएँ मुड़ती है और सोलह किलोमीटर चलती है, फिर वह अंत में जो है दाएँ मुड़ती है और आठ किलोमीटर चलती है। वह आरंभिक बिंदु से कितनी दूर खड़ी है? तो ये वहीं कर पाएगा दोस्तों जिसने जो है डायरेक्शन पे बहुत अच्छा अपना पकड़ कर रखा है। तो इसको सॉल्व कीजिए, इसको सॉल्व करेंगे तो इसका आंसर जो है आपका ऑप्शन नंबर डी चौबीस किलोमीटर आएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहे हैं, जैसे पहले में क्या किया था, जेनरोसिटी में के बाद इरोज लिखा, फिर इन इनरोसिट, उसके बाद आर ओ लिखा, उसके बाद जो है ये मतलब जो है एक एक वर्ड जो है काटता चला जा रहा है, बीच में जो है अलग रखता जा रहा है। तो इस इस तरह से देखेंगे तो नेक्स्ट जो आएगा वो ऑप्शन नंबर सी का आएगा, है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि लोकल को U B D P M लिखा जाता है तो ग्राफ को कैसे लिखा जाएगा? तो ये इसका सीक्वेंस है, मैंने बताया है, ऐसे इसको तिर्यक करके लिखना है। कह रहा है कंक्वायर का मतलब सरेंडर है, तो डोमेस्टिक का मतलब क्या है? तो कंक्वायर जो है इसका मतलब होता है जीत और सरेंडर मतलब होता है हार, है ना, किसी को सरेंडर कर देना यानी कि अपनी हार मान जाना, ठीक है। तो जैसे कन जो है कंक्वायर का मतलब जो है जीत है, तो उसका उल्टा जो है अपोजिट जो है सरेंडर है। तो वैसे डोमेस्टिक, डोमेस्टिक का जो आ, मतलब होता है घरेलू, घरेलू का क्या हो जाएगा दोस्तों, ओवरसीज, मतलब जो है ओवरसीज हो जाएगा दूसरे लोगों की, है ना, बाहरी। नेक्स्ट कह रहा है कि डी सिक्स है, एच ट्वेल्व है, एल एटीन है, टी थर्टी है। तो इस तरह से जो है आगे जो है क्वेश्चन मार्क जहाँ पे है वहाँ पे क्या आएगा। तो देखिए दोस्तों डी कैसे लिख, छः आया है तो डी का प्लेस वैल्यू होती है फोर, उसमें दो जोड़ दिया तो छः हो गई। एच की वैल्यू होती है आठ, एच उसमें जो है यहाँ पे दो जोड़ा, दो का मल्टीपल चार, चार का मल्टीपल आठ, फिर दो दूना चार दूना आठ दूना सोलह दूना बत्तीस, ऐसे करके ये बनाता जा रहा है। तो उस तरह देखेंगे तो आपका पी आएगा और ट्वेंटी फोर उसका आंसर आएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि एक वस्तु को दुकानदार द्वारा 25 परसेंट हानि पर बेची जाती है, यदि वह इससे 825 रुपये अधिक में बेचता है तो उसे 30 परसेंट का लाभ होता है। तो वस्तु का क्रय मूल्य बस बताना है आपको, तो फार्मूले बेस पे है, लगाएंगे तो सॉल्व हो जाएगा, ए आएगा उसका करेक्ट आंसर। देखें किस खेल के साथ रणजी ट्रॉफी संबंधित है, रणजी ट्रॉफी किस खेल में मिल कह सकते हैं, किस खेल में दिया जाता है, तो दोस्तों क्रिकेट। नेक्स्ट है, एक लड़की की तस्वीर की ओर इशारा करते हुए दूसरी लड़की ने कहा वह मेरे पिता की पत्नी की इकलौती बहन की बेटी है। तो इसका मतलब क्या है दोस्तों, तो इसका मतलब वो कजिन है। नेक्स्ट है, ये क्वेश्चन है, इसको सॉल्व करना है आपको। सॉल्व करने पे जो आंसर आएगा दो सौ चौहत्तर आएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि 125 खिलाड़ियों की एक कबड्डी टीम का औसत वजन 75 केजी है, यदि प्रबंधक के वजन को शामिल कर लिया जाए तो औसत में एक केजी की वृद्धि हो जाती है, तो प्रबंधक का वजन ज्ञात कीजिए। ये कई बार आपको करा चुका हूँ, इसमें कोई वो नहीं है, 201 केजी निकल के आएगा। नेक्स्ट है, यदि ए एक्स से वाई तक बयालीस किलोमीटर की चाल से चला और वाई से एक्स तक छियानवे किलोमीटर की चाल से वापस आ गया है ना, तो पूरी औसत चाल कितनी रही है ना, दशमलव के दो स्थान तक, है ना। क्या कह रहा है, यदि ए जो है एक्स से वाई तक बयालीस किलोमीटर चला, फिर वाई से एक्स की तरफ जो है छियानवे किलोमीटर की गति से चला, तो उसकी औसत चाल कितनी है, तो आप जानते हो एवरेज निकालना है ना, और इसका अट्ठावन दशमलव चार तीन आएगा। प्लेस वैल्यू जो है जो है दो तक निकालना है दशमलव के। नेक्स्ट क्वेश्चन कर रहा है, एक विमान इक्कीस जो है इक्कीस घंटे में ए और बी के बीच की दूरी तय करता है। यदि विमान की गति 220 किलोमीटर पर आवर कम कर दिया जाए तो उतनी ही दूरी 26 किलोमीटर में तय कर लेता है। तो ए और बी के बीच की दूरी क्या है किलोमीटर में, इसमें डिस्टेंस निकालना है, तो ये आ जाएगा ऑप्शन नंबर ए 240 24 किलोमीटर, है ना। कई बार होता है ऐसा दोस्तों, ऐसे क्वेश्चन आते हैं तो ऑप्शन से ही सॉल्व करना ज़्यादा बेटर होता है, अगर फार्मूला ना याद हो तो ऑप्शन से ही निकल के आ जाता है। ये क्वेश्चन जो है कई बार आ चुका है। तो ozone layer is present in which of layer of atmosphere. Ozone layer जो है एटमॉस्फेयर की किस लेयर में पाई जाती है? तो ये दोस्तों समताप मंडल स्ट्रेटोस्फेयर में, है ना। नेक्स्ट है, कह रहा है कि विष्णु ने एक नया प्लाट खरीदा जिसे तुरंत बाड़ लगाने की ज़रूरत है, जिससे आयताकार कार्यस्थल की लंबाई और चौड़ाई प्रत्येक जो है दो परसेंट कम हो जाती है, तो क्षेत्रफल में कमी ज्ञात कीजिए। तो दोस्तों इसको सॉल्व करेंगे तो three point nine six percent आएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि top, peak, pinnacles, summit, base, इसमें क्या डिफरेंट है? तो इसमें दोस्तों आपका बेस जो है डिफरेंट है। क्यों? क्योंकि टॉप हुआ, पीक हुई, पिनेंसल हुई या सुमिट हुई, ये सब एक माउंटेन के पार्ट हैं, जबकि बेस एक माउंटेन का पार्ट नहीं है। नेक्स्ट है, क्षेत्रफल के आधार पर विश्व का सबसे बड़ा देश क्या है, और जो है कौन सा है इसमें से? तो क्षेत्रफल के आधार पर एरिया वाइज देखा जाए तो विश्व का सबसे बड़ा देश जो है रसिया है, रूस। नेक्स्ट है, तो कह रहा है कि इसमें जो है सिमिलर मीनिंग, सिमिलर मीनिंग का मतलब होता है समानार्थी, है ना, सिनोनिम जिसे कहते हैं। तो कह रहा है कि रिसेप्टिव का मतलब क्या होता है? तो रिसेप्टिव का मतलब होता है ओपन टू आर्गुमेंट, जो है तो ओपन टू आर्गुमेंट यानी कि आर्गुमेंट के लिए एकदम खुला, यानी कि उसको, इसको एक तरह से सेंसिटिव भी कह सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है धनुष अपनी बचत का बयास जो है बाईस परसेंट वृद्धाश्रम के लिए देता है और जो है तेईस परसेंट जो है अनाथाश्रम में दे देता है, चौबीस परसेंट जो है चिकित्सा सहायता के लिए फाउंडेशन में दे देता है। बचत शेष राशि तिरानवे सौ रुपये जो है बैंक में जमा कर देता है। तो धनुष का वेतन ज्ञात कीजिए, यदि वेतन का चालीस परसेंट उसकी बचत राशि है तो, यानी कि जो बचत राशि जो है तिरानवे सौ है वो एक पर, एक परसेंट एक तरह से वो चालीस परसेंट उसकी चालीस परसेंट है किसकी राशि की, यानी कि वेतन की चालीस परसेंट जो है तिरानवे सौ है। तो बस इसने हिंट आपको दे दिया, देख लीजिए जो है इसमें किसका चालीस परसेंट जो है नाइन थ्री डबल जीरो आ रहा है, तो आपको पता चलेगा कि ऑप्शन नंबर डी सही है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है they walk dash the paddy field, वो जो है धान के खेतों में वॉक किए, तो इसमें क्या है, तो थ्रू हुआ। इसमें क्या आएगा, करेक्ट जो है वर्ब बनना है आपको, सॉरी इसमें मस्ट जो है प्रीपोजिशन भरना है, तो इसमें जो है सबसे सूटेबल क्या है, थ्रू आएगा, यानी कि they walk through the paddy field, वो जो है धान के खेतों की तरफ से टहल टहले, है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कह रहा है कि यदि दिनांक 11 जून 2021 पर शनिवार होता है तो दिनांक 25 जून 2000 जो है इक्कीस सौ ग्यारह पर सप्ताह का कौन सा दिन होगा, है ना। यानी कि जो है इसमें क्या है कि कह रहा है कि 11 जून 2011 को शनिवार है तो 25 जून 2111 में सप्ताह का कौन सा दिन होगा। बहुत लंबा ये खींच के ले जा रहा है, तो कैलेंडर का है ये, इसको सॉल्व करेंगे तो गुरुवार निकल के आएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कह रहा है कि which of the following currency note is issue by minister of financial, यानी कि इसमें से कौन सा जो नोट है वो जो है वित्त मंत्रालय द्वारा जारी किया जाता है। तो एक रुपये का नोट, एक रुपये का नोट जो है वित्त मंत्रालय द्वारा जारी किया जाता है। अब जो है ब्लड रिलेशन दो, दोस्तों ऐसे नहीं है जैसे पहले आते थे, अब जो एक तरह से कोडिंग से आते हैं। जैसे ए प्लस बी का मतलब है कि A is daughter of B, A minus B का मतलब है A is son of B, A और मल्टीपल बी का मतलब है A is aunty of B और ए अपन बी का मतलब है A is uncle of B. तो इसके आधार पे जो है प्रश्नों का उत्तर देना है ना। और इसमें दे रखा है निम्नलिखित में से कौन सा दर्शाता है कि ओ एम का कजिन है, ये सब आपको देखना है, उसके अकॉर्डिंग पता लगाना है कि जो है ओ एम का कजिन है तो इसके लिए कौन सा रिलेशनशिप आपका सही होगा, है ना। तो ऑप्शन नंबर डी वाला। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कह रहा है कि I think, इसमें आपको आर्टिकल भरना है ए का, द का या एन का, है ना। तो I think तो the injured animal is the zoo, मतलब कह रहा है कि मैं सोच रहा हूँ कि जो है इंजर्ड जो एनिमल है वो क्या है, जू में है, तो ये जो है द हो जाएगा, I think the, है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है इसमें आपको जो है सुटेबल प्रीपोजिशन भरना है, तो कह रहा है we walk across the desert, इसमें क्या हो जाएगा, अक्रॉस the desert. Next है find the one word correct spelled, इसमें जो है करेक्ट स्पेल्ड वाला जो है क्या है उसको आपको भरना है। तो इसमें जो है करेक्ट जो है ग्रासियस, ग्रासियस जो है एक तरह से करेक्ट स्पेलिंग वाला वर्ड है। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि जो है एन की तुलना में यम तीन गुना कुशल कारीगर है, है ना, और इसलिए वह किसी कार्य को एन से 242 दिन कम दिन में पूरा करने में सक्षम है। तो एन पूरे दिन मतलब पूरे कार्य को कितने दिन में पूरा कर सकता है, है ना। कह रहा है एन की तुलना में यम जो है तीन गुना कुशल है, कारीगर है, कुशल कारीगर है, इसलिए वह किसी कार्य को एन से 242 दिन कम दिन में ही पूरा कर देने में सक्षम है। तो एन जो है कितने दिन में उस काम को पूरा करेगा, तो इसका करेक्ट ऑप्शन जो है तीन सौ तिरसठ निकल के आएगा। कह रहे हैं नीरज चोपड़ा जो है इनमें से किस खेल के जो है एक तरह से विशिष्ट व्यक्ति हैं, तो ये जो है एथलेटिक्स हैं। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किस सन 2020 में असहयोग आंदोलन की शुरुआत की? तो जो है आ, मतलब इसमें कह रहा है कि which are the following launch the non cooperate, मतलब किसने जो है असहयोग आंदोलन की शुरुआत की 1920 में, तो वह है महात्मा गांधी। महात्मा गांधी ने जो है असहयोग आंदोलन की शुरुआत की थी। ने, नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि A minus B, A square minus B square बराबर बाईस उनसठ और ए प्लस बी बराबर दो सौ इक्यावन, तो ए माइनस बी की वैल्यू क्या ज्ञात कीजिए। बहुत ही ईजी है। ए स्क्वायर जो है ए प्लस बी, इसमें कई फार्मूले लगेंगे। एक तो ए जो है आपका जो है ए प्लस बी का होल स्क्वायर भी लगेगा, A square minus B square बराबर ए वन ब्रैकेट में ए माइनस बी और दूसरे में ए प्लस बी, ये दोनों लगेंगे, है ना, तब ये सॉल्व हो जाएगा। बहुत ईजी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि choose the alternative which is odd word, इनमें से ओड वर्ड क्या है? विन है, सबमिट है, फॉल है, सरेंडर है। तो इसमें जो है बाकी जो है सबमिट होता है, फॉल होता है, सरेंडर होता है, इन सब का मतलब जो होता है एक तरह से गिरने से, है ना। लेकिन जो है विन का मतलब जीतना है, इन सब का मतलब कि हारने से, लूज होने से, लेकिन विन का मतलब जीतना, यानी कि इन सब में से अलग है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा कह रहा है कि 9 किलोमीटर चलने के बाद एक लड़का बाएँ मुड़ता है और 6 किलोमीटर चलता है, फिर वो बाएँ मुड़ता है और 11 किलोमीटर चलता है। यदि वह अंत में पश्चिम दिशा की ओर मुँह करके खड़ा हुआ है तो वह पहले 9 किलोमीटर किस दिशा में जा रहा था, है ना। तो ये दोस्तों ईस्ट में जा रहा था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कह रहा है कि find the correct spelled, correct spelled क्या है? तो विगिलेंट, विगिलेंट ये बहुत जो है करेक्ट वर्ड है। बाकी डिसोल्यूशन वगैरह इन सब के जो है स्पेलिंग गलत है। इसका मतलब होता है अलर्ट, अलर्ट रहना, है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहे हैं दस डेटा का औसत साठ दशमलव पाँच है, इसमें पहले तीन डेटा का औसत अट्ठावन और अगले चार डेटा का औसत अड़सठ है। यदि आठवां डेटा नौवें डेटा से पंद्रह कम है और दसवें डेटा से नौ कम है तो आठवां जो है डेटा बताइए, है ना। तो ये सब सॉल्व करेंगे एवरेज का तो फोर्टी फाइव निकल के आएगा। ये क्वेश्चन दोस्तों बहुत ही ईजी है।
आई और बी मिलके ग्यारह दिए लाए हैं, एफ और एल मिलके उन्नीस लाए हैं, यम और एस मिलके थर्टी थ्री लाए हैं, डी और टी मिलके ट्वेंटी फाइव लाए हैं। तो इस तरह से जो है, जो अगर हम देखें तो इसमें गलत कौन सी है, तो इसमें दोस्तों देखिए आई और बी, आई मतलब आई का स्थान कौन सा है, दस जो है आ, आपका आई जो है नौवें स्थान पे आते हैं, बी दूसरे स्थान पर, तो नौ दो ग्यारह दोनों को जोड़ दो तो ग्यारह आएगा। ऐसे ही एफ और एल की प्लेस वैल्यू जोड़ेंगे तो उन्नीस आएगी, लेकिन यम और एस की जो है प्लेस वैल्यू जोड़ोगी जोड़ेंगे तो तैंतीस नहीं आएगी, इसलिए ये डिफरेंट है ना, करेक्ट ऑप्शन एक है ना। इसमें जो है सी का वन है, सी का वन इसमें जो है सॉरी इसमें करेक्ट ऑप्शन जो है एक नंबर यानी कि जो है ए वाला है, है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कह रहा है फेमस को जैसे हम F M A U O S लिखते हैं, वैसे लेजेंड को किस भाषा में लिखेंगे, तो इसको सॉल्व करेंगे तो ऑप्शन नंबर डी निकल के आएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि which is the best expression in a similar meaning, similar meaning यानी कि सिनोनिम इसका पूछना है। तो डिसगुइस का मतलब होता है छिपाना और जो है कॉन्सरल का मतलब भी छिपाना होता है। नेक्स्ट है, कह रहा है कि इम्पैक्ट जो है इम्पैक्टिसिटेबिलिटी का जो है यूज करके इसमें क्या करना है, कह रहा है कि यदि शब्द जो है इम्पैक्टिसेबिलिटी से सभी स्वर निकाल दो, एक बार सभी स्वर निकाल दो, जितने वोवेल हैं वो निकाल दो, फिर शब्द के सभी अक्षरों को वर्णक्रम में व्यवस्थित कर दो। बाकी अब जब निकाल दिए, बाकी जो बचे उनको जो है एक तरह से डिक्शनरी ऑर्डर में व्यवस्थित करो। तो दाएँ से सातवें अक्षर कौन सा होगा, यानी दाएँ से सातवां अक्षर कौन सा होगा, तो सॉल्व करेंगे तो एल होगा। नेक्स्ट है, दिनांक 10 अक्टूबर दो जो है इक्कीस सौ तीन पर सप्ताह का कौन सा दिन होगा, तो ये दोस्तों वेडनेसडे बुधवार होगा। सुरक्षा बल आरपीएफ का फुल फॉर्म क्या है, तो आरपीएफ का फुल फॉर्म है railway protection police, sorry force है ना, रेलवे प्रोटेक्शन फोर्स है। नेक्स्ट है, यदि ए बराबर पैंतीस बी बराबर बाईस तो जो है A square minus B square की वैल्यू क्या होगी, तो ये दोस्तों सात सौ इकतालीस होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कह रहा है कि choose the word which express nearly opposite meaning in a given word. कह रहा है कि जो है इम्बेसाइल, एम्बेसाइल का अपोजिट क्या होगा, तो एम्बेसाइल का मतलब होता है मूर्ख, मूर्ख का स्मार्ट है ना, तो ये ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कह रहा है कि ए किसी कार्य को 102 दिन में पूरा कर सकता है, बी उसी कार्य को एक सौ तिरपन दिनों में पूरा कर सकता है, सी उसी कार्य को 204 दिनों में पूरा कर सकता है। यदि तीनों एक साथ कार्य करते हैं तो उसी कार्य को पूरा करने के लिए उन्हें कितने दिनों की आवश्यकता होगी? बहुत ही ये तीनों को साथ करा काम कर रहे हैं तो ये सैंतालीस से एक बटा तेरह आ जाएगा। नेक्स्ट है, किस देश ने जो है आईसीसी अंडर नाइनटीन क्रिकेट विश्व कप 2022 जीता था? तो ये दोस्तों भारत। नेक्स्ट है, भारत का कौन सा राज्य पूर्व दिशा में अंतिम छोर पर स्थित है? पूर्व दिशा में अंतिम छोर पर, तो दोस्तों अरुणाचल यानी उगते सूर्य का कहा जाता है। तो ये एकदम पूर्व में सूरज जो है पूर्व से निकलता है, यही सुन के जो है अरुणाचल प्रदेश का नाम भी है, सूर्य उस दर से ही निकलता है ना, पूर्व का अंतिम छोर है। नेक्स्ट है, 216 का संबंध जैसे इक्यासी का है वैसे ही 104 का संबंध किससे है? तो ये दोस्तों 25 से होगा। कैसे होगा आप जो है देख लीजिएगा, इसमें जो है दो दो सौ सोलह को ऐड करेंगे तो दो एक छः यानी कि कितना हुआ दो एक तीन और तीन छः तीन नौ, और आठ और एक को ऐड करेंगे तो ये नौ हो जाएगा, यानी कि नौ नौ दोनों हो जा रहे हैं। और एक जीरो पाँच को जोड़ेंगे तो वन प्लस जीरो प्लस चार तो हो जाएगा पाँच, और जो है और इस तरह से जो है ऐसे नहीं बनेगा, कैसे बनेगा वो देख लीजिएगा, पाँच दो सात ऐसे नहीं होगा, ये जो है वर्ग के सीक्वेंस में होगा, आ जाएगा, सॉल्व कीजिएगा, मैंने अभी ट्राई नहीं की था इसका। कह रहा है कि इसमें choose the word which express in opposite, opposite इसका ब्रेविटी, ब्रेविटी का मतलब होता है ब्रीफ में किसी चीज़ को लिखना, तो उसका अपोजिट क्या हो जाएगा, तो उसका अपोजिट हो, हो जाएगा लॉन्ग जो है लॉन्गिटनेस, यानी कि छोटे में शॉर्ट में लिखना। इसकी वैल्यू पूछा है अंडर रूट तीन सौ बीस minus x equal to under root इक्कीस प्लस अंडर रूट सोलह का है ना, तो इसका सॉल्व करेंगे तो दो सौ पंचानवे आएगा। कह रहा है कि fill in the blank of, इसमें आर्टिकल आपको भरना है। The car is made of, तो कार जो है मेड ऑफ स्टील, इसमें कोई आर्टिकल नहीं डाली जाएगी। नेक्स्ट है, इसमें अब देखें, इसमें कह रहा है कि what is the depth of lake if pressure is point one mega pascal, है ना। वाटर की जो है स्पेसिफिक वेट दे रखा है नाइन पॉइंट एट किलोमीटर, तो वही है जो rho g H P equal to rho g H से निकालेंगे तो निकल के आएगी, तो टेन पॉइंट टू मीटर निकल के आएगा। अब आ गया टेक्निकल का। दोस्तों टेक्निकल के सारे क्वेश्चन फिर से जो है एक बार देख लीजिएगा, क्योंकि मैं दो दिन से अच्छे सोया नहीं हूँ और मैंने सॉल्व किया है जल्दी जल्दी में, तो कोई भी गलती होगी तो आपको थोड़ा सा सही से पता चल जाएगा। नेक्स्ट इसमें जो है इक्यावनवा क्वेश्चन है आपका कि for bulk separation adsorption become competitive with distillation when the relative molality, कह रहे वहीं जो है और जब रिलेटिव मोलालिटी जो है एक तरह से कितनी होती है तो हम जो है डिस्टिलेशन जो है करना जो है एक तरह से चैलेंजेज हो जाता है। तो वो दोस्तों less than about 1.25 यानी कि 1.25 से अगर कम हो रही है, जैसे एक हो जा रही है, तो उसमें सेपरेशन में दिक्कतें आ जाती हैं। Next, in equilateral triangular coordinate a point on any side of the triangle represent, तो वो दोस्तों टर्सरी मिक्सचर को रिप्रेजेंट करती है। नेक्स्ट है corresponding to Prandtl number in heat transfer the dimensional group in a mass transfer. जैसे जो है हीट ट्रांसफ़र में जो है प्रांटल नंबर का इम्पोर्टेंस है, वैसे ही मास ट्रांसफ़र में किसका है, तो वह दोस्तों एक जो है एक तरह से श्मिट नंबर का। नेक्स्ट है measurement of pressure in ammonia reactor is done by, ammonia reactor का जो प्रेशर मेजर करने के लिए किस इंस्ट्रूमेंट का यूज करते हैं, तो है दोस्तों बर्डन गेज का। नेक्स्ट है, ये पचपन सॉल्व नहीं हुआ, छप्पन की बात करते हैं। इसमें कह रहा है कि the total vapour pressure up to immiscible liquid is equal to, तो ये दोस्तों ये फार्मूला है सीधा सीधा, ऑप्शन नंबर जो है एक। नेक्स्ट क्वेश्चन है in off of controller the value of controller output depend only upon, तो दोस्तों इसको रीचेक कर लीजिए क्या है सही। वैसे जो है मैक्सिमम जगह पे the sign of the error आ रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है consider the reaction N two plus three H two give us जो है two N H three. The same reaction can also write as a one, one by two N two plus three by जो है टू एच टू और जो है और बना दिया है ना अमो जो है अमोनिया बना दिया। वेयर के और के नॉट क्या है, एक तरह से इक्विलिब्रियम कांस्टेंट है, तो उसके आधार पे क्या सही है, तो ये ऑप्शन नंबर जो है बी वाला सही है, के इक्वल टू के स्टार पे जो है आपका स्क्वायर, ऑप्शन नंबर डी वाला सही है। करें enthalpy of the reaction C plus O two give of C O two, C plus O two से सी ओ टू बन रही है, तो इसमें जो है करें एंथैल्पी इसकी क्या रहेगी, तो इसकी अगर रिएक्शन में ओरिजिनल रिएक्शन देखें तो सी प्लस ओ टू से सी ओ टू जब मिलता है तो ये जो है एंथैल्पी नेगेटिव होती है, और कितना होती है एंथैल्पी की वैल्यू जो है माइनस तीन नाइन थ्री जूल, यानी कि ये इतनी एनर्जी लेती है तब जाके रिएक्शन होती है। ये एक तरह से इंडोथर्मिक रिएक्शन है ना दोस्तों। कोई भी कंबसन रिएक्शन होती हैं एक तरह से तो उनको पहले हीट दिया जाता है, तो एक तरह से वो एक ये जो है एक तरह से इंडोथर्मिक रिएक्शन है, तो इंडोथर्मिक रिएक्शन में हमेशा जो है एंथैल्पी की वैल्यू जो है नेगेटिव होगी। नेक्स्ट है the compressibility factor Z of an ideal gas is always, तो दोस्तों इक्वल टू वन होता है। नेक्स्ट कह रहा है the degree of freedom F of non reacting system is equal to, देखो दोस्तों जो है डिग्री ऑफ फ्रीडम के हर एग्जाम में क्वेश्चन आ रहे हैं ना, डिग्री ऑफ फ्रीडम पूछ रहे हैं, तो P plus F minus C equal to टू होता है ये डिग्री ऑफ फ्रीडम। और इसमें जो है एफ जो है नंबर ऑफ डिग्री, सी जो है कंपोनेंट, नंबर ऑफ कंपोनेंट कितने हैं, पी जो है नंबर ऑफ फेज, कितने फेज हैं। ये फार्मूले हमेशा याद रखिएगा। और ये जो है नॉन रिएक्टिव सिस्टम के लिए पूछा है, जहाँ पे एन की वैल्यू वन हो जाएगी तो वहाँ पे इसको सॉल्व करेंगे तो two minus N plus capital N हो जाएगा। नेक्स्ट है the triple point of water occur at point zero zero six zero two atmosphere and temperature. ये प्रेशर तो बता दिया, लेकिन टेम्परेचर कितना रखता है triple triple point of water का, तो point zero one degree centigrade. Next है the value of heat of formation which indicate that product is least stable, तो दोस्तों प्लस चौंसठ दशमलव आठ किलो कैलोरी होता है। नेक्स्ट है एन जो है at absolute zero temperature all substance have same, जो एब्सोल्यूट जीरो टेम्परेचर होता है जो माइनस दो सौ तिहत्तर केल्विन होता है, तो इस पे कह रहा है कि जो है सभी सब्सटेंस का क्या समान होता है, तो सभी सब्सटेंस का जो है हीट कैपेसिटी सेम होती है। नेक्स्ट है टेम्परेचर अफेक्ट, टेम्परेचर इनमें से किस किस पे अफेक्ट डालता है, तो टेम्परेचर इसमें जो है फुगासिटी पे भी अफेक्ट डालता है, फ्री एनर्जी पे भी, एक्टिविटी कोएफिशिएंट यानी कि ऑल ऑफ these इसका सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर रहा है a piece of metal of specific gravity seven जो है float in a mercury of specific gravity तेरह दशमलव छः, what fraction of its volume is under mercury, तो option number C point five one five होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है if the pressure at the inlet of a pipe is ninety K G per centimetre square, pressure drop under the pipeline is ninety K G per centimetre square, the efficiency of the transmitter is. तो इसमें जो है इसको कैसे सॉल्व करेंगे, नेट आउटपुट कितना है इसका नब्बे, नब्बे परसेंट एक तरह से है, और प्रेशर ड्रॉप जो है, अ, दस हो गया, तो अब, अब नेट क्या हो जाएगा, तो नब्बे माइनस दस यानी कि अस्सी परसेंट। एफिशिएंसी बराबर हमारा क्या होता है, नेट आउटपुट अपन जो है इनपुट इंटू हंड्रेड, तो नेट आउटपुट हमारा अस्सी मिला, इनपुट हम दे रहे थे नब्बे और इंटू हंड्रेड करके सॉल्व करेंगे तो अट्ठासी पॉइंट एट एट निकल के आएगा, ऑप्शन नंबर फोर सही है। नेक्स्ट कह रहा है pressure at the elevation of 200 metre in isothermal atmospheric जो है इसमें जो है प्रेशर एट द एलिवेशन, इसमें पी की वैल्यू ज्ञात करनी है। एलिवेशन जो दे रखा है यानी हाइट दे रखा है दो हज़ार और इसमें टेम्परेचर है बीस डिग्री और जो है एटमॉस्फेरिक प्रेशर को मान लिया है हंड्रेड किलो पास्कल। तो ये मैंने साइड में सॉल्व किया है इसको, लेकिन बहुत जो है लंबा इसका जो है सॉल्यूशन जा रहा था। तो आप इसको जो है नेट पे डाल के सॉल्व करेंगे तो तुरंत आ जाएगा, इतना टफ नहीं है। इसमें सबसे पहले जो है पी नॉट की वैल्यू निकाल देंगे रो आर टी ओ से, है ना, और इसमें से जो है फिर एक जो है लास्ट वाला formula P equal to P naught E epsilon पे जो है जो भी वैल्यू निकलनी है वो माइनस ई नॉट जो है जी अपन जो है आपका ओ नॉट आएगा, है ना। तो ये सॉल्व कीजिएगा, आ जाएगा इसका अड़सठवा जो है क्वेश्चन आ जाएगा, बहुत ईजी है, कुछ ज़्यादा टफ नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन सिक्सटी नाइन की बात करें तो इसमें कह रहा है कि the shear stress at a point in a glycerine mass in motion if velocity gradient is point two five जो है मीटर जो है पर सेकेंड, है ना, will be metre square per second. एक तरह से इसने नहीं लिखा, बाकी वैसे ही लिख दिया। कह रहा है कि इसमें जो है आपको दे रखा है, क्या क्या दे रखा है, tau equal to mu D U upon D Y होता है शेयर स्ट्रेस की वैल्यू, और वहीं शेयर स्ट्रेस पूछ रहा है, ठीक है। तो tau equal to mu D U upon D Y, जहाँ D U upon D Y हमारा क्या होता है दोस्तों, वेलोसिटी ग्रेडियंट है। तो वेलोसिटी ग्रेडियंट की वैल्यू इसने दे रखा है ऑलरेडी पॉइंट टू फाइव, और फिर जो है ग्लिसरीन दिया है, तो म्यू हमारा क्या होता है, जो है कोएफिशिएंट ऑफ विस्कोसिटी होती है। तो कोएफिशिएंट ऑफ विस्कोसिटी ग्लिसरीन की लेंगे तो किस टेम्परेचर पे, अगर ये टेम्परेचर बता देता तो हम उसके हिसाब से आ, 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 जो है विस्कोसिटी कोएफिशिएंट निकाल देते। तो टेम्परेचर ना देके इसने थोड़ा सा कंफ्यूज कर दिया है ना। D U upon D Y की वैल्यू आप रख सक रख देंगे टाउ इक्वल टू जो है रख देंगे पॉइंट टू फाइव गुड़े अगर जो है ग्लिसरीन की देखा जाए तो कई हैं इसके जो है पॉइंट टू पॉइंट चेंज होती रहते हैं, तो पॉइंट एट लेके अगर करें अपन जो है mu D U upon D Y से, तो इसका जो सोल्यूशन थोड़ा सही नहीं बैठ रहा है, तो, तो इसलिए इसका कोई आंसर नन ऑफ these मैंने लगाया हूँ, क्योंकि मेरा जो है आंसर इनमें से कोई मैच नहीं कर रहा है, क्योंकि इसने नॉर्मली शेयर स्ट्रेस ही पूछा है किसी पॉइंट पर, है ना, और ग्लिसरीन दे दिया है तो वहाँ पे जो है म्यू की वैल्यू निकल के आ जाएगी और D U upon D Y की वैल्यू ऑलरेडी है, है ना, तो इसलिए थोड़ा सा ये सही नहीं आया मेरा, तो इसलिए मैं नन ऑफ these लगा दिया। नेक्स्ट क्वेश्चन कर रहा है for laminar flow in a pipe जो वी एवरेज है वो इक्वल टू किसके होता है, तो V max maximum equal to होता है दो गुणे वी एवरेज। तो एवरेज को वहीं रहने दीजिए, वी मैक्सिमम के ये क्या हो जाएगा, इधर आ जाएगा, है ना। वी एवरेज बराबर क्या हो जाएगा, तो ये हमारा जो है पॉइंट टू, मतलब एक बटा दो को हम डायरेक्ट पॉइंट पॉइंट फाइव लिख सकते हैं, एक बटा दो ना लिख के, तो पॉइंट फाइव गुणे वी मैक्स कर सकते हैं, तो पॉइंट फाइव गुणे वी जो है मैक्स, ये जो है ऑप्शन नंबर बी पे है, है ना। ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है कई बार, इसका यही रिलेशन है, V max equal to two गुणे वी एवरेज, है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, इसमें क्या कह रहा है, transfer of heat by molecular collision is no is called. तो ये कहीं कहीं दोस्तों पचास परसेंट जो अगर हम देखें तो पचास परसेंट इसका जो है कन्वेक्शन को बताया जा रहा है, पचास परसेंट जो है साइट जो है कंडक्शन को भी बता रही हैं। लेकिन अगर आप देखो मॉलिक्यूल कोलिजन कहाँ करते हैं, तो ये जो दोस्तों गैसों के गैसों के ही मॉलिक्यूल तो कोलिजन करते हैं, तो वहाँ पे कन्वेक्शन होते हैं। कन्वेक्शन जो जैसे गैसों में जो है हमारा कन्वेक्शन होता है, लेकिन कहीं कहीं जो है एक तरह से सॉलिड सॉलिड और जो है एक तरह से आपका कोलोजन जो है सॉलिड पार्टिकल जैसे इलेक्ट्रॉन भी एक दूसरे से कोलोजन कर सकते हैं, तो उनमें अगर देखा जाए तो कंडक्शन भी हो सकता है। इसलिए ये जो है कुछ जो है मैंने कमेंट लिख दिया यहाँ पे कि कीजिएगा कि क्या है इसका एग्जैक्ट, है ना, क्योंकि मैक्सिमम साइट जो है कन्वेक्शन बता रही हैं और मैक्सिमम साइट जो है और कुछ और साइटें हैं जो कंडक्शन बता रहे हैं, तो क्या सही है वो बताइएगा, है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, इसमें डेप्थ दे रखा है, depth of oil having specific gravity point six to produce a pressure three point six K G will be. तो इसमें जो है आपका जो है एक तरह से डेप्थ पूछ रहा है ना, डेप्थ कितनी रहेगी, तो P बराबर रो जी एच होता है। यहाँ एच पूछ रहा है तो एच की वैल्यू निकालना है, तो H equal to P upon rho g हो जाएगा। तो तीन दशमलव छः दे रखा है पी की वैल्यू, और जो है आपका जो है स्पेसिफिक ग्रेविटी जो है पॉइंट जो है एक तरह से पॉइंट सिक्स लिखा है, तो ये उसमें है दोस्तों एम के एस में, हम सी जी एस में लेंगे तो छः सौ हो जाएगा, है ना। और जो है सबको हम सी जी एस में अब कन्वर्ट कर रहे हैं, और जो है आपका जो है जो है जी की वैल्यू दस होती है, तो बस ये सॉल्व कर देंगे तो आपका निकल के सिक्सटी सेंटीमीटर आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है Prandtl number for air, air के लिए जो प्रांटल नंबर है वो कितनी है, उसकी वैल्यू तो पॉइंट सेवन फाइव होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि a furnace wall of thickness one metre and the surface area दो metre square is made up of material whose thermal conductivity is one kilo joule per hour metre centigrade. The temperature of inner surface wall is 1000 centigrade and the outer surface is 200. Heat flow through the wall is kJ per hour. यानी कि इसमें हीट फ्लो पूछ रहा है, क्यू की वैल्यू पूछ रहा है। क्यू इक्वल टू हम जानते हैं क्यू इक्वल टू हमारा होता है minus K A delta T upon del X, है ना। तो क्यू की वैल्यू पूछा है, तो क्यू इक्वल टू हम ये भी तो लिख सकते हैं delta T upon D X, और के ए को नीचे और भी ला सकते हैं यहाँ पे डेल एक्स के नीचे, ठीक है। डेल्टा टी क्या है, जो है temperature inner minus temperature outer, यानी कि एक हज़ार माइनस दो सौ, यानी कि डेल्टा टी आ जाएगा आठ सौ। डी एक्स की वैल्यू दे रखा है वन मीटर, के की वैल्यू थर्मल कंडक्टिविटी की वैल्यू दे रखा है वन, एरिया दे रखा है दो, बस उसी फार्मूले पे रख लीजिए आठ सौ अपान वन अपान वन गुणे दो, तो ये करेंगे सॉल्व तो ये सोलह सौ निकल के आएगा। ऑप्शन नंबर बी जो है इसका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन कर रहे हैं ratio of the thermal conductivity of water to the ice. तो इसमें क्या है, इसमें आपको पता होना चाहिए कि जो है थर्मल कंडक्टिविटी वाटर की कितनी होती है, उसके बाद थर्मल कंडक्टिविटी आइस की कितनी होती है, फिर उनका रेशियो निकाल के आए जो है देखेंगे तो ऑप्शन नंबर ए निकल के आएगा। क्योंकि अगर देखा जाए तो ratio of thermal conductive water, water के थर्मल कंडक्टिविटी जो होती है पॉइंट फाइव नाइन एट होती है, आइस की होती है जो है दो दशमलव चार एक, डिवाइड करेंगे तो पॉइंट टू फाइव आएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है the Knudsen diffusivity is proportional to, Knudsen की जो डिफ्यूजिटी है वो किसके प्रोपोर्शनल होती है, तो अंडर रूट टेम्परेचर की। तो अंडर, अंडर रूट टी तो है नहीं, लेकिन एक बटा दो रखा है टी की वैल्यू, तो ये जो है ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट है। वैसे ए वाला भी स्पष्ट नहीं है, लेकिन जो है टी पे वन बाई टू है, तो यही अंडर रूट टी हो जाएगा। नेक्स्ट है Bernoulli equation can not be applied when the flow is, तो रोटेशनल फ्लो के लिए, अनस्टेडी के लिए, टर्बुलेंट के लिए, इन सभी के लिए जो है बर्नौली इक्वेशन जो है कैन not be applied, तो इसलिए ऑल ऑफ these इसका सही आंसर है। Next generally tower packing are made of, तो जो, जो टावर पैकिंग है जैसे सिरेमिक सैडल वगैरह, तो ये जो है क्वार्ट्ज के बने होते हैं। नेक्स्ट है the specific heat of a concentrate orange juice is 3.8 kilo joule per KG. How much heat must be remove to cool three जो है three K G of juice from thirty to zero degree. तो ये दोस्तों Q equal to M C delta T से निकल के आएगा। तो इससे जब सॉल्व करेंगे तो क्यू इक्वल टू इसमें दे रखा है थ्री के जी एम की वैल्यू, यानी कि जो है एम की मतलब के जी में, यानी कि मास कितना है तो तीन के जी है। थ्री पॉइंट एट क्या है इसका जो है स्पेसिफिक जो है हीट है, तो three point eight specific heat. M C P delta T, delta T कितना हो जाएगा, तीस माइनस जीरो करेंगे तो जीरो ही मतलब जीरो किसी में से घटाओ तो उसकी कोई वैल्यू चेंज नहीं होती, तो ये तीस ही रहेगी, तो इसको मल्टीपल सब कर देंगे तो क्यू की वैल्यू तीन सौ चालीस आ जाएगी, है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन का है फ्लड जो है फ्लडिंग रिजल्ट, फ्लडिंग का रिजल्ट क्या होता है दोस्तों, तो फ्लडिंग की वजह से एफिशिएंसी क्या हो जाएगी, लो हो जाएगी, लो एफिशिएंसी। नेक्स्ट है हाईएस्ट वैल्यू ऑफ एमिसिविटी, जो है सबसे ज़्यादा एमिसिविटी की वैल्यू इनमें से किसकी है, तो देखिए दोस्तों पॉलिश मेटल जितने भी होते हैं उनकी जो है एमिसिविटी बहुत कम होती है और जितने खुरदुरे होंगे उतने ही ज़्यादा होंगे। तो इस बेस पे देखें तो हमारा आइस, आइस जो है एक तरह से हमारा आ, उसकी जो है एमिसिविटी देखा जाए तो पॉइंट नाइन एट पाई जाती है, जो सबसे ज़्यादा है इन सब चारों की अपेक्षा, है ना। नेक्स्ट है, इसको मैंने पेंडिंग रखा है, वैसे आप सॉल्व कीजिएगा, देखिएगा आपकी वैल्यू क्या आ रही है एट्टी टू का। नेक्स्ट क्वेश्चन कर रहा है space time in a flow reactor, space time जो है फ्लो रिएक्टर में क्या होती है, तो ये दोस्तों usually equal to resident time, resident time के यूजुअली इक्वल होती है। दूसरा the reciprocal of the space velocity, वो जो है स्पेस वेलोसिटी की रेसिप्रोकल होती है ना, तो ऑप्शन नंबर जो है B, both A and B दोनों सही हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कर रहा है कि for isothermal gas phase reaction A जो है gives three B, the functional change in volume of a system between no conversion and complete conversion is, तो ये जो है ऐसे क्वेश्चन आया हुआ है, इसका जो है करेक्ट आंसर जो है ऑप्शन थ्री यानी कि दो आएगा। नेक्स्ट है the gas absorption from dilute solution under isothermal condition give, तो दोस्तों state equilibrium and operating line ये दोनों जो है देता है, ये जो दोनों कंडीशन पे ये देता है ना स्टेट लाइन में। नेक्स्ट क्वेश्चन है for identical feed composition flow rate conversion and for zero order reaction the ratio of value of mix reactor to the volume of plug reactor जो है प्लग फ्लो रिएक्टर is, तो ये दोनों इनकी जो रेशियो होती है वो वन होती है। नेक्स्ट है the dispersion number of perfect mix flow is, तो इनफाइनाइट होता है। नेक्स्ट है The eddy diffusivity for a liquid in a plug flow must be, तो ये दोस्तों जीरो होनी चाहिए। Eddy diffusivity of a liquid जो है जीरो होती है। नेक्स्ट है if time required to change the concentration of reactant to half its original value, और कह रहा है कि value dependent of initial concentration in order of reaction is, तो ये जो उस कंडीशन में ऑर्डर ऑफ रिएक्शन कितनी हो जाएगी, तो वन हो जाएगी। कह रहा है for many coating denaturation beginning to occur, denaturation एक तरह से टेम्परेचर होता है, वही कह रहा है कि वो कितना होता है, तो 45 डिग्री होता है। नेक्स्ट है pneumatic controller are use to control up to distance, कह रहा है कि जो न्यूमेटिक कंट्रोलर होते हैं वो जो है कितने डिस्टेंस तक यूज किए जाते हैं, है ना, कंट्रोल, कंट्रोल करने के लिए। तो ये कमेंट करके बताइएगा इसका एग्जैक्ट क्या आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है the rate of forward reaction at equilibrium is compare to the rate of backward reaction is, तो एक्वेरियम है दोस्तों, यहाँ पर लिख दिया है एक्वेरियम, तो एक्वेरियम में जो है दोनों तरफ, एक्वेरियम का मतलब दोनों तरफ समान रहेंगे, इक्वल रहेंगे। नेक्स्ट है मोस्ट एक्सपेंसिव कंट्रोलर is, तो मोस्ट एक्सपेंसिव कंट्रोलर मीन्स क्या है, तो पीआईडी कंट्रोलर है। नेक्स्ट है फर्स्ट एम्पेरिकल टेम्परेचर स्केल, यानी कि सबसे पहले जो व्यवहारिक या अनुभव टेम्परेचर का अनुभव करने वाली जो स्केल थी वो कौन सी थी या कौन सी है, तो वो है दोस्तों फारेनहाइट स्केल। नेक्स्ट है platinum resistance thermometer can be use up to, तो प्लेटिनम रेजिस्टेंस थर्मोमीटर का यूज हम जो है नौ सौ इकसठ डिग्री टेम्परेचर तक मेजर करने में कर सकते हैं, टेम्परेचर मेजर करने में। नेक्स्ट है the flow meter which can be use to measure the flow rate of hostile acid या एल्कली, यानी कि एल्कली या एसिड दोनों टाइप का जो अगर फ्लो मेजर करना है तो कौन सा जो हम फ्लो मीटर यूज करें, तो ये दोस्तों मैग्नेटिक फ्लो मीटर का यूज करेंगे। नेक्स्ट है बाईमेटेलिक थर्मामीटर का जो है टेम्परेचर मेजर करने का रेंज कितना है, तो माइनस बीस से लेके तीन सौ डिग्री। नेक्स्ट है which of the following controller has a maximum offset, बहुत बार पूछा है, तो पी कंट्रोलर। नेक्स्ट है इसमें जो है 99 का जो क्वेश्चन है सॉल्व नहीं किया हमें, हंड्रेडवा देखते हैं। एक्टिव ट्रांसड्यूसर इसमें से कौन कौन सा है, तो एक्टिव ट्रांसड्यूसर सभी हैं, photo emissive cell, photovoltaic cell, system जो है cell SIM, all of these, है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन कर रहा है the resistance of thermistor is at a three Kelvin is five thousand, its resistance temperature coefficient is point zero four per centigrade, measurement with a lead resistance of ten will be cause a error of. तो बहुत टफ क्वेश्चन है एक तरह से इंस्ट्रूमेंटेशन का, लेकिन इसका जो है आंसर है पॉइंट ज़ीरो टू फाइव। बाकी देख लीजिएगा। कह रहा है वोल्ट जो है वोल्ट मीटर is galvanometer मतलब गैल्वेनोमीटर के साथ वोल्ट मीटर का यूज जो है कनेक्शन होता है, किस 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 तरह से जुड़ा होता है, किसके साथ जुड़ा होता है, तो ये दोस्तों हाई रेजिस्टेंस के साथ कनेक्ट होता है या जुड़ा होता है। नेक्स्ट है viscosity of fluid with specific gravity 1.3 measured to the 0.0034 newton second per meter square, its kinematic viscosity in meter square per second is. इसमें दोस्तों काइनेमेटिक विस्कोसिटी पूछा है, ठीक है, और दे रखा है स्पेसिफिक ग्रेविटी। तो सबसे पहले हम देखेंगे काइनेमेटिक विस्कोसिटी का फार्मूला क्या होता है। तो काइनेमेटिक विस्कोसिटी का फार्मूला होता है dynamic viscosity upon density of fluid. तो डायनेमिक विस्कोसिटी, ठीक है, दे रखा है point zero zero three four, ये जो है डायनेमिक विस्कोसिटी दे रखा है ऑलरेडी, लेकिन आपका डेंसिटी ऑफ जो है फ्लूइड, फ्लूइड की डेंसिटी मालूम नहीं है। तो उसके लिए हम कहाँ चलेंगे, उसके लिए हम चलेंगे दोस्तों स्पेसिफिक ग्रेविटी पे। तो स्पेसिफिक ग्रेविटी का फार्मूला होता है density of a substance upon density of water, ठीक है। तो डेंसिटी ऑफ सब्सटेंस हमें जो है सब्सटेंस का चाहिए डेंसिटी, तो वो जो है किसके इक्वल है, एक दशमलव तीन के इक्वल है। तो वाटर की डेंसिटी कितनी होती है, तो वो होती है वन थाउजेंड, तो एक दशमलव तीन गुणे वन थाउजेंड ये हो जाएगा डेंसिटी ऑफ फ्लूइड की, और इसकी वैल्यू आ जाएगी तेरह सौ, ठीक है। अब जब दोनों चीज़ मिल गई तो point zero zero three four upon तेरह सौ में को सॉल्व करेंगे तो इसकी वैल्यू जो निकल के आएगी दोस्तों जो है दो दशमलव छः गुणे टेन रुपये माइनस सिक्स निकल के आएगी, है ना। इसको सॉल्व किया जाएगा, कुछ नहीं है, एकदम ईजी है। नेक्स्ट है for turbulent fluid flow through a pipe the kinetic energy and momentum correction factor are particularly equal to, तो दोस्तों वन पॉइंट थ्री थ्री के इक्वल होते हैं, लेकिन यहाँ पे ऐसा कोई ऑप्शन नहीं है, तो एक को हमने कर दिया है। नेक्स्ट इन हिंड्रेड सेटलिंग, जो है हिंड्रेड सेटलिंग में जो होता है उसमें पार्टिकल क्या करते हैं, तो वो दोस्तों एकदम नियर होते हैं ईच अदर के, मतलब एक पार्टिकल दूसरे पार्टिकल के बहुत ही पास में होते हैं हिंड्रेड सेटलिंग में। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, for sphere and cube sphericity is equal to one, for a cylinder whose length is equal to diameter, तो उसकी स्फेरिसिटी क्या होगी, तो उसकी स्फेरिसिटी होगी point six six, option number B. Next है करें the thickness of cake form in industrial rotary vacuum filter is usually, तो दोस्तों 3.2 से 38 एम एम होता है। इसको रीचेक कर लीजिएगा सही है कि नहीं, है ना। कह रहा है which one of the following material contain copper, तो मोनल, मोनल में निकल और कॉपर इन दोनों के कंपोजिशन होते हैं। बाकी जो है इनकोनल की बात करें तो इनकोनल में निकल, क्रोमियम, मोलिब्डेनम होता है ना। नेक्स्ट है boiler feed water is usually, तो बॉयलर फीड वाटर यूजुअली जो है मल्टी स्टेज सेंट्रीफ्यूगल पंप होते हैं। नेक्स्ट है with increase in pump speed it N P S H requirement, तो अगर हम देखें स्पीड पंप की अगर बढ़ा के रखते हैं तो एन पी एस जो है N P S H requirement जो भी है वो भी बढ़ जाती है। नेक्स्ट है करें consider two pipe of same length and diameter through which water pass at the same velocity. The friction factor for rough pipe is flat that for smooth pipe is F two, sorry flat का नाम एफ वन है और ये एफ टू है। तो इसमें करेक्ट स्टेटमेंट क्या होगा, तो जो है एफ वन जो होगी ग्रेटर देन होगी एफ टू के, है ना। इसके जो है पढ़िएगा आ जाएगा। कह रहे power loss in orifice meter is, तो पावर लॉस जो है ऑरिफिस मीटर की वो क्या होगा, मोर देन होता है, more than that in a venturimeter, venturimeter से अधिक होता है। पावर लॉस की बात करें तो ऑरिफिस मीटर की पावर लॉस ज़्यादा होती है, वेंचुरीमीटर की कम होती है। Next Mach number is a ratio, ये जो है Mach number is a ratio of speed किस किस की होती है, तो ये साउंड टू द फ्लूइड, एक तो जो है ratio of speed of sound to the fluid, है ना। नेक्स्ट है shear stress in a fluid flowing in a round pipe, तो इसमें भी दो दो क्वेश्चन, इसमें भी शायद जो है अगर मैं बात करूँ सी पी सी एल के पेपर में उसके आंसर के में जो है ऑप्शन नंबर ए है varies parabolic across the cross section, लेकिन अब जो है बुकों में अगर देखा जाए तो बुकों में ऑप्शन जो थ्री है is zero at the centre and varies linearly with the radius. Next है करें for an elementary reaction two A give us two B, और यहाँ पे के वन है कांस्टेंट, तो इसके लिए कह रहा है कि इसमें क्या सही रहेगा, तो option number A minus R A equal to R B equal to K one C A पे स्क्वायर। कह रहा है कि टर्मिनल वेलोसिटी क्या है दोस्तों, तो टर्मिनल वेलोसिटी है constant velocity with no accelerator. Next question है in sulphuric acid manufacture sulphur trioxide is absorbed in 98 से 99% sulphuric acid in a packed absorber. The material of construction of the absorber is usually, तो इसमें जो है निकिल और निकिल बेस एलॉयस है।
लेकिन इसको चेक कर लीजिएगा दोस्तों, है ना। एक सौ सोलहवां क्वेश्चन प्लीज़ चेक कर लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन करा है कि dry bulb temperature of gas, तो dry bulb temperature of gas हमेशा मोर देन होता है, हमेशा ज़्यादा होता है किससे, वेट बल्ब टेम्परेचर से। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहे हैं the distillation flow rate from a distillation column is hundred kilomole per hour and the reflux ratio is two. The flow rate of vapour from the top plate in kilomole per hour is. तो इसमें जो है आपका क्या पूछ रहा है, रिफ्लक्स रेशियो बराबर दे रखा है, हम जानते हैं कि रिफ्लक्स रेशियो बराबर होता है एल बाई डी, है ना। तो ये दे रखा है रिफ्लक्स रेशियो दो दे रखा है ना, एल बाई डी, डी की वैल्यू जो है, डी क्या है दोस्तों, डिस्टिलेट है। तो इसको लिख सकते हैं दो गुणे जो है दो बराबर एल अपन हंड्रेड लिख सकते हैं, ठीक है। और यहाँ पे एल की वैल्यू पूछ रहा है आपका, flow rate of vapour from top plate in a kilometre per hour, है ना, किलोमोल पर हावर। तो यहाँ पे जो है एल की वैल्यू निकालेंगे तो जो है दो गुणे हंड्रेड करके, यानी कि एल बराबर दो सौ निकल के आ जाएगा। नेक्स्ट है, कह रहा है कि इसमें जो है इसको मैंने सॉल्व नहीं किया एक सौ उन्नीसवां को, आ, वैसे जो है ये कैटालिस्ट के सरफेस एरिया निकालने का है, सारी वैल्यू दे रखी है, लेकिन जो है मेरा अभी सॉल्व नहीं हुआ है ये। एक सौ बीसवां क्वेश्चन लास्ट वाला देख लेते हैं। इसमें कह रहा है कि melting of ice result in an, तो मेल्टिंग ऑफ आइस एक तरह से रिजल्ट क्या है, तो जब आइस पिघलती है तो उसके मॉलिक्यूल एकदम रेंडमली जो है रेंडमली जो है फ्लो होते हैं, तो जहाँ पे रेंडमनेस बढ़ती है वहाँ पे एंट्रोपी क्या हो जाती है, बढ़ जाती है। तो इसलिए जो है melting of ice result in increase in entropy, है ना। तो इस तरह जो दोस्तों 120 क्वेश्चन हमने सॉल्व कर लिया। एक लास्ट जो है फिनाले जो है हम IFFCO का एकदम लास्ट पेपर जो है इसका नेक्स्ट पार्ट लाएंगे, अप्रोक्स जो है कल, कल शाम तक मिल जाएगा। तब तक जो है दोस्तों जितने भी सारे वीडियो हैं सब देखते रहिएगा। और मैं पूरा विश्वास दिलाता हूँ आपको कि अगर इस बार पेपर जो है टेक्निकल सब्जेक्ट से बन गया, जैसे टेक्निकल जैसे आप जो पढ़े हुए हैं C R heat transfer mass transfer, तब तो बहुत अच्छे आपके मार्क्स आ जाएंगे, सभी लोग मैक्सिमम डिप्लोमा वाले क्वालिफाई कर जाएंगे। लेकिन अगर बीएससी लेवल से बना दिया पेपर तो समझ लीजिए कि सब मेरा पढ़ाया या जो भी आपने पढ़ा सब बेकार हो जाएगा, क्योंकि बीएससी में जो है बेसिक केमिस्ट्री जो होती हैं उनको समझना समझ लीजिए कि बहुत मुश्किल है, तीन साल पूरा पूरा स्टडी करना पड़ता है, है ना दोस्तों। तो चलिए कोई बात नहीं, जो है कॉन्फिडेंट मत खोइए, आप पूरा अपना टेक्निकल जो है तैयार रखिए, यहाँ नहीं तो कहीं और से ही क्वेश्चन फंसेंगे। और बाकी जो है नेक्स्ट वीडियो में जल्दी ही ला रहा हूँ। Thanks for watching, जय हिंद।